अग्सर बनाया करते हैं लेकिन थोरे सेचेंजर्ज के साथ आप उसे और भी ज्यादा टेम्टिंग और हेल्दी बना सकते हैं हलो एब्रीवन आज हम बनाएंगे एक चीज आमलेट जिसमें काफी सारी सबजों का इस्तमाल करेंगे इसमें चीज होने के कारण बच्चे भी बड़ी आसानी से सिखा लेते हैं तो बहुत ही हेल्दी और अच्छा उप्शन है ब्रेकफास्ट के लिए आप इसे स्लैक्स में भी सर्व कर सकते हैं तो रेसिपी को पूरा जरूर देखिएगा और पसंद आए तो प्लीस लाइक करना बिल्कुल न भूले इसके लिए मैंने चार अंडे लिए हैं दो लोगों के लिए मैं बना रही हूं तो उसी के कॉटिंग बागी सारे इंगिनेस मैजर की है अंडो को तोड़के हमें एक मिक्सिंग बॉल में एट कर देंगे और उसे अच्छी तरह से में विस्क कर लेना है आप चाहें तो फोक से भी ये काम कर सकते हैं इसे तब तक मिलाईए जब तक की एक यॉक पूरी तरह से मिल न जाए तो हार्डली आपको आदे मिलेट का समय लगेगा इसे मिलाने में तो यहां पर देखिए जी तरह से मिक्स कर लिया है मैंने तो जैसे ये मिल जाए उसके बाद हम इसमें बागी की चेज़े आड़ करेंगे तो सबसे पहले यहां पर हम डालेंगे इसमें दो टेबल स्पून के लगपक दूर दूर डालें से ओमलेट काफी फलापी बनते हैं और सॉप बनते हैं तो ज़रूर आड़ कीजेगा अब ड यहां पर मैंने बारी कटावा काजर, शिमला मिर्च और प्याज लिया है आप चाहे तो इसमें बारी कटावा टमाटर और मश्रूम भी आड़ कर सकते हैं सब को हम एक के मिक्शर में एड़ कर देंगे और इस स्टेज पर आप चाहें तो इसमें बारी कटिवी दन्या की पत इसली होती है, यह देखिए, तो यहां पर हमारा एक मिक्शर बिल्कुल तेयार है, ओमलेट बनाने के लिए, तो हम बनाना शुरू करेंगे, तो इसके लिए एक पैन गरम किया है, मैंने कैस का फ्लिम लो कर दीजिए, एड़ करेंगे इसमें दू चमच के लख बटर आप इ इसे हम ढाल देंगे पैन में, और इसे लब तक 10 सकेंड तक पकने दीजिए, अब यहां पर हम स्पैचुला से इसे थोड़ा थोड़ा आगे की तरह बढ़ाएंगे, तो पीछे जो स्पैस बनेगा उसमें फिर से एक मिस जड़ा जाता है, तो इस प्रोसेस को करने से आप द पीट करेंगे, यह देखिए, और आप बीच में देख सकते हैं कितनी सारी लेयर्स बन रही हैं, यह देखिए, और जहां जहां स्पैस से वहां पर एक मिक्स्चर इस तरह से आ जाती है, तो लगभग आदी मिनट के बाद आप देखेंगे कि यह नीचे से सेट हो जाएगा, तब आप इस प्रोसेस को करना बंद कर दीजे, और जो लेयर्स बनती हैं, उसे इवनली स्प्रेट कर दीजे, तो लगभग एक मिनट के बाद यहां पर देखिए, अब जो हम स्पैस बना रहे हैं, उसमें एक मिक्स्चर नहीं आ रहा है, यानि कि वो नीचे से सेट हो अब हम इसे फ्लिप करेंगे, तो यहां साइट्स को थोड़ा सा लग कर लेता है, और यह देखिए, अब फ्लिप करने के लिए आप स्पून से भी से फ्लिप कर सकते हैं, लेकिन यह प्रोसेस मुझे ज्यादा अच्छा लगता है, तो एक प्लेट रखने के बाद मैने उसे फ्लिप किया, अब वापस से पैन में अट कर दूगी, तो थोड़ा सा यह हैवी हो जाता है, तो इसके लिए स्पैचुला से तूटने का ड़रत है, तो इसके लिए मैंने इस तरह का प्रोसेस इस्तवाल किया है, अगर आप स्पैचुला से फ्लिप करना चाहें, तो इस स्पैच कर सकते हैं, या फिर इस तरह से ब्रिक जो मिलता है, उसे ग्रेट कर लीजे और फिर एट किजी, तो यहाँ पर एक साइड हम इसे अच्छे तरह से स्पैट कर देंगे, क्योंकि हम इसे फिर से फ्लिप करना है, तो यहाँ पर देखिए, लगबग एक चौधाई पकने देंगे और फिर से फ्लिप करेंगे, तो यहाँ पर देखिए, आदम इने ठोच चुका है, तो अब हम इसे फ्लिप कर देते हैं, और यहाँ पर देखिए, कितना च्छा कलर आया है, तो लगबग आदे बिनेट के लिए दूसरी साइड भी पका लेंगे, तो यहाँ आदम इने ठोच चुका है, तो गैस का फ्लिम आफ कर दिया, मैंने अब इसे गर्मा गर्म सर्व कर लेते हैं, तो यह आप टेक्शे देख सकते हैं, अब इसे मैं काट की दिखाती हूँ, तो यहाँ पर हम चेक कर लेते हैं, कि अंदर से चीज मेल्ट हुआ है कि नहीं, तो यह दे कि चीज कितनी अची तरह से मेल्ट हुआ है, तो यहाँ पर आप ओमलेट की तिकनेस देख सकते हैं, अंदर में इसकी लेयर्स आप नोटिस कर सकते हैं, तो वो जो टिप हमने फॉलो की थी, उसे जरूर फॉलो कीजेगा, इस तरह से आप ओमलेट बनाईए, आपके बच्चों को भी यह बहुत पसंद आएगी, इसे कर्मागरम सर्प कीजे, तो इस रेसिपी को बिल्कुल इसे तरह से जरूर ट्राइक कीजेगा, उमीद है आपको पसंद आएगी, अगर अच्छी लगती है तो इसे लाइक कीजेए, ज्याद ज्यादा शेयर करना मत भूलि मेरे चैनल पर आप पहली बारा हैं, तो इसे सब्सक्राइब करना बिल्कुल आप भूलिए, तब तक के लिए, स्टेए हेल्दी, स्टेए ब्लेस्टें, थैंक्यों अच्छी